मुजफ्फरपुर के इंजीनियर उदय सिंह की गाड़ी जिसका नंबर है B R six D N three nine five one, वो उनके घर पर कई दिनों से लगी हुई थी और वो गाड़ी उनके घर से बाहर निकली ही नहीं थी। लेकिन एक ऐसा कांड बिहार के परिवहन विभाग वालों ने कर दिया है जिसको सुनकर आपको भी लगेगा कि भाई ये कैसे मुमकिन है, क्योंकि गाड़ी तो घर पर खड़ी थी और चालान जब कट कर आता है मोबाइल पर मैसेज आता है कि आपकी गाड़ी ओवर स्पीड कर रही थी मुजफ्फरपुर पटना हाईवे पर, तब उदय सिंह हक्का बक्का रह जाते हैं। उनको समझ नहीं आता है कि आखिर ये कैसे हो सकता है कि मेरी गाड़ी घर पर ही खड़ी है, हमने तो अपनी गाड़ी को बाहर निकाला भी नहीं है, उसके बावजूद चालान कट गया, चालान कट के मैसेज आ गया। और जब उदय सिंह मुजफ्फरपुर के परिवहन विभाग के पास गए, उन्होंने बताया कि भाई ऐसा ऐसा बात है, तब परिवहन विभाग ने यह कहते हुए अपना पल्ला झाड़ लिया कि देखिए हम लोगों ने कुछ नहीं किया है, ये जो चालान है ये सीधा पटना से कट कर आया है और हम लोग इसमें आपकी कोई सहायता नहीं कर सकते हैं। ये बिहार में पहले भी हो चुका है, गाड़ी रहती है घर पर और चालान कट के आता है मालिक के पास, मालिक एकदम से हतप्रभ रह जाता है, उसको समझ नहीं आता है कि ऐसा भला कैसे हो सकता है कि गाड़ी हमारी मेरे पास है, हमने गाड़ी को बाहर भी नहीं निकाला है, फिर भी इन लोगों ने चालान काट दिया। और चालान भी काटा तो किस बात का, ओवर स्पीडिंग का। जो गाड़ी शून्य के स्पीड पर उदय सिंह के घर पर खड़ी है वो गाड़ी का चालान कट चुका है और अब उदय सिंह मुजफ्फरपुर के परिवहन विभाग में जा रहे हैं। मामला इतना बड़ा नहीं है, लेकिन कई दफा हो चुका है, इसीलिए हमने सोचा कि चलिए एक बार रिमाइंड कर दें, ऐसा भी होता है और आपको पूरी कहानी भी सुना दें। बहरहाल नमस्कार स्वीकार करिए, मेरा नाम प्रशांत राय है, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। एक आदमी है जिनका नाम है उदय सिंह। उदय सिंह साहब हैं इंजीनियर और उनके मोबाइल पर कल मैसेज आता है कि आपकी गाड़ी जिसका नंबर है B R zero six D N three nine five one, ये मुजफ्फरपुर पटना जो हाईवे है वहां पर एक जगह है चंद्रहटी और वहां पर आपका गाड़ी ओवर स्पीड था, फोटो के साथ उनको चालान भेज दिया जाता है। अब इधर उदय सिंह हड़बड़ा जाते हैं, वो कहते हैं कि भाई हम अपना गाड़ी तो लेकर कहीं बाहर गए ही नहीं है, ऐसा कैसे हो सकता है। उसके बाद जब वो पूरा चेक करते हैं डिटेल्स तो गाड़ी नंबर सेम नहीं रहता है, गाड़ी का कलर भी अलग है, गाड़ी नंबर सेम है और गाड़ी का कलर अलग दिखता है। और इधर उदय सिंह परेशान हो जाते हैं ये सोचकर कि ये कैसे हो गया। इसके बाद उदय सिंह एक और बात पता लगाते हैं, जो मुजफ्फरपुर पटना का हाईवे है उसमें बीच में एक टोल पड़ता है, टोल के पास ही बस कैमरा लगा है और जहां पर चालान कटा है चंद्रहटी में वहां पर कैमरा है ही नहीं, और जब कैमरा नहीं है तो कैसे फोटो खींच लिया गया, और अगर पुलिस वालों ने मैनुअली फोटो खींचा है तब तो ऐसा हो ही नहीं सकता है क्योंकि मेरी गाड़ी तो घर पे खड़ी है। अब देखिए गाड़ी का जो कलर था वो अलग है, गाड़ी का नंबर सही है। उदय सिंह इस बात को सोचकर परेशान है कि गाड़ी नंबर मेरा है, मेरे पास गाड़ी का पूरा कागज है, फिर ये कैसे हो सकता है कि गाड़ी किसी और के पास उसी नंबर की हो सकती है? ये तो नामुमकिन है। लेकिन गाड़ी का नंबर जो फोटो में दिख रहा है वो बिल्कुल उदय सिंह के गाड़ी का नंबर ही है। गाड़ी का जो रंग है वो अलग अलग है। उदय सिंह के पास जो गाड़ी है वो दूसरे कलर की है और जो चालान में काट कट कर आया है वो दूसरे कलर का है। उदय सिंह बहुत परेशान हो जाते हैं। और जो चंद्रहटी जगह है मुजफ्फरपुर पटना के हाईवे पर पड़ता है, वहां पर कोई कैमरा भी नहीं लगा है, फिर भी चालान कट गया। सिर्फ टोल पर एक कैमरा लगा है। और अभी उदय सिंह एकदम परिवहन विभाग को चिट्ठी लिखकर दे रहे हैं कि हमारा चालान माफ कर दीजिए और पता लगाइए कि अगर मेरे नंबर का गाड़ी बाहर घूम रहा है तो हो सकता है कि इससे भी कुछ खतरा हो जाए। परिवहन विभाग कह रहा है कि हमने चालान नहीं काटा है, पटना से सीधा कैमरा से चालान कटा है। और ये इस बात का जवाब वही लोग दे पाएंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है कि गाड़ी आपकी घर पर खड़ी है, गाड़ी का रंग भी दूसरा है और आपका चालान कट गया। सबसे बड़ी बात कि दो नंबर की गाड़ी हो ही नहीं सकती है, या तो कोई फॉर्जरी का मामला है या तो कोई क्राइम करने वाला ऐसा कर रहा है। और इसी को लेकर उदय सिंह बहुत परेशान है और अब वो आगे का एक्शन लेने का सोच रहे हैं। Bihar में ऐसा कई दफा हुआ है, गलती से हुआ है कि देखिए गाड़ी नंबर रहा है कोई और और चालान कट गया है किसी और गाड़ी नंबर पर, वो गाड़ी कहीं और थी लेकिन दिखाया गया है कि वो Bihar में थी। और ऐसे कई मामले आए हैं जब गाड़ी के मालिकों ने बतौर पीड़ित मामला दर्ज करवाया है, कंप्लेन तक किया है और ये बताया है कि गाड़ी देखिए हमारी यहां पर है और आप लोगों ने चालान काटकर हमको भेज दिया। ये सब Bihar में ही होता है। Bihar एक अलग राज्य है, अलग किस्म का राज्य है, यहाँ पर कुछ भी हो सकता है। आपको इस बात के लिए बिल्कुल तैयार रहना होगा, कब क्या हो जाए किसी को मालूम भी नहीं पड़ेगा। इस पर कोई अपडेट आएगा हम आपको बताएंगे। आप Janta Junction देख रहे थे, फिर अन्य खबर के साथ मुलाकात होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।